नमस्कार मेरा नाम जनक है और आप देख रहे हैं HR and Labor Law Forum Indian Express के अवाले से एक ख़बर निकल के आई है जिसके बारे में आज हम डिसकस करेंगे ख़बर Infosys और उसके Employee के बारे में है IT Company का एक Union है जिसका नामे NITES NITES ने Infosys के लिए कंप्लेंट किया है हमारी हमारी जो Employment Ministry लेबर एन Employment Ministry उसको कंप्लेंट किया है कंप्लेंट ऐसा है कि Infosys का एक Employment Term है Non-Compute Clause है Clause के लिए उन्होंने कंप्लेंट किया है Clause ऐसा है कि Infosys का कोई Employee अगर 6 महिने के जोब छोड़ने के 6 महिने के अंदर उनकी जो Competitor Company है जैसे TCS है, Vipro है, Essenture है, IBM है वो और दूसरे जो Infosys अपने Client के लिए Project का काम करती है तो वो जो Employee है जिस Client के लिए काम कर रहा है Infosys की तरफ से वो Infosys से जोब छोड़ने के बाद 6 महिने के अंदर वो Client को जोइन नहीं कर सकता और जो Competitor Company जो मैंने नाम बताए उनको जोइन नहीं कर सकता बट अभी आपने कबर सुनी होगी कि जो Infosys है उसमें Employee का Addrition लेवल बहुत हाई है तो उन्होंने Talent को Retain करने के लिए उन्होंने यह भी सकती दिखाना स्टार्ट किया है इस Clause को लेके तो इसी सकती के अगेंस्ट में जो Union है उन्होंने Complaint किया है Government को या तो हमारी Employment and Labor Ministry को Complaint किया है कि आप इसमें Intervene करो और इसमें कुछ समादान या तो जो भी इसके उपर जो solution है वो लेके आओ दूसरा एक केस हो गया अभी काफी सारे IT Company में ऐसे Clause है जो Non-Compit Clause है बट अभी Infosys का जो है वो News बाहर आई है अभी आगे हो सकता है कि और भी जो कंपनिया है IT Company उनका भी आ सकता है ऐसा ही एक केस जो हम discuss करेंगे जो पहले हो चुका है और Supreme Court तक गया है तो केस ऐसा था कि जो हमारे Media Company है Media Company में Anchor काम करते है तो जो Anchor उसमें भी एक ऐसा Clause था कि अगर कोई Media Company को छोड़के अगर दूसरी Media Company जोइन करता है तो वो दो साल तक जोइन नहीं कर सकता दो साल के बाद वो जोइन कर सकता है तो वो फिर केस बाद में Supreme Court में चला गया और Supreme Court ने decision दिया कि यह क्लॉज ऐसा जो क्लॉज रहता है जो क्लॉज गलत है तो देखते हैं अभी आगे क्या और News निकल के आती है और ऐसे कोई News निकल के आएगी तो मैं आपको जरूर अपडेट करूंगा और ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि अगर कोई वीडियो में आपको नोटिफिकेशन आए थेंक यू